हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करेंगे श्रीलंका वर्सेस जिम्बाब्वे के बीच में जो ये टी ट्वेंटी सीरीज़ खेला जा रहा है उसका दूसरा टी ट्वेंटी। देखो किस तरीके से आज आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है। वनिंदु हसरंगा और सिकंदर रजा को छोड़ दे तो ऐसे कौन से और खिलाड़ी हैं जिनको आज कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हो अपनी ग्रैंड लीग्स की टीम्स में। कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो आज आपकी टीम में होने चाहिए और हाई सिलेक्शन होते हुए भी कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आपको छोड़ना है आज, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखेंगे और उसके बेस पे कुछ एक कॉम्बिनेशंस भी देखेंगे। क्या आप मिनी जीएल में कर सकते हो, क्या आप जीएल में कर सकते हो, क्या आप एसएल में कर सकते हो, जिससे आपको एक टीम बनाने का पूरा पूरा डायरेक्शन मिलेगा। तो आइए देखते हैं, बस ये वीडियो आपको पूरा देखना है विदाउट स्किप किए। ये जो मुकाबला है शाम सात बजे प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो के ग्राउंड पे खेला जाएगा। ओवरऑल कोलंबो का ग्राउंड होता कैसा है, मैं अगर आपको हिस्टोरिक नेचर बताऊं इसका, तो ये विकेट ओवरऑल बैलेंस रहता है। फर्स्ट इनिंग में भी आपको यहाँ पे टर्न देखने मिलेगा, एशियन कंडीशन की मोस्टली जैसे विकेट होती है ना वैसी है ये। लेकिन अगर जैसे, अ, लास्ट मैच में जो पिच यूज़ हुआ अगर वो रीयूज हो जाएगा तो हो सकता है थोड़ा स्लोनेस आ जाए सरफेस पे, क्योंकि ये विकेट ना स्लो होने के लिए भी जाना जाता है। स्पिनर्स को यहाँ पे अच्छा खासा मदद रहता है, अगर कोई लाइन लेंथ अच्छी रखे तो उसको विकेट भी अच्छे खासे मिलते हैं, तो ये ध्यान रखना है। ओवरऑल अगर देखोगे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल तैंतालीस मैचेस में एक सौ बावन का एवरेज स्कोर है, अ, ग्यारह और नौ बीस बार यहाँ पर अगर आप देखो तो वन फिफ्टी से वन एटी नाइन के बीच में और नाइनटीन टाइम्स वन फिफ्टी के बिलो भी स्कोर गया। तो यहाँ से पता चलता है एक न्यूट्रल विकेट है। ये लास्ट मैच में जो हुआ अभी इस पे आते हैं, उससे पहले यहाँ पे सीरीज से पहले जो रिसेंट पाँच मैचेस हैं वो देखो, एक सौ उनतीस, एक सौ तैंतालीस, यहाँ पर एक सौ आठ, एक सौ अड़सठ, फिर यहाँ पे एक सौ तिरसठ। ओवरऑल न्यूट्रल जो विकेट पे देखने मिलता है वही मिल रहा है। और जो पांच मैच देखे स्पिनर्स ने उन्नीस, पेसर्स ने छत्तीस, यानी overall one is to two का रेशियो है। स्पिनर्स ने इवन थोड़ा ज़्यादा ही किया, जबकि स्पिनर्स थोड़ा कम ओवर का बॉलिंग डालते हैं, ठीक है। तो यहाँ से न्यूट्रल विकेट देखने मिला। अब देखो लास्ट मैच में क्या हुआ, जिम्बाब्वे ने वन फोर्टी थ्री बनाया, श्रीलंका ने उसे चेज नहीं, ईजिली चेज नहीं किया, सात विकेट खो के चेज किया, और स्पिनर्स को आठ, पेसर्स को चार। ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर स्पिनर्स को टर्न मिलता है, तो जो विकेट टेकिंग नेचर के स्पिनर है, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, आपको उनको अपनी टीम में कवर करना ही करना है। और देखो ये एनालिसिस इस तरीके से बताया जाएगा ना, अगर रीयूज्ड पिच हो रहा है, पिच पे मैच हो रहा है, तो आपको पहले से पता रहेगा कि स्लो विकेट का कौन अच्छा खिलाड़ी है, और अगर, अ, न्यूट्रल विकेट रहता है तो उस समय कौन अच्छा खिलाड़ी रहेगा उस पिच को देखते हुए। ये सारी चीज़ें हम अभी एनालिसिस करेंगे ताकि आपको आफ्टर टॉस यदि पिच रिपोर्ट का पता चलता है ना तो अकॉर्डिंगली आप अपनी टीम सेलेक्ट कर पाओगे। इसलिए देखो आप पिच रिपोर्ट जो फाइनल आती है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कल वो वाले गेम में हुआ था, ये जो ऐसे टी ट्वेंटी चल रहा है उसका लास्ट जो नौ बजे से मैच था उसमें जो हुआ था, तो वो पिच हिस्टोरिकली तो बैटिंग पिच था, लेकिन जो आफ्टर टॉस पिच रिपोर्ट आया उसमें वो पिच स्लो दिखाई गई, उसमें दरारें थी, वो ड्राई विकेट था। तो ऐसे ही अगर पिच रिपोर्ट चेंज हो जाती है ना तो अकॉर्डिंगली आपको खिलाड़ी भी चेंज करने पड़ते हैं, और वो एनालिसिस हम यहाँ पे करते हैं। तो ध्यान रहे, फाइनल पिच रिपोर्ट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और एनालिसिस के लिए वीडियो पूरा देखो, तभी आप अच्छा टीम बना पाओगे।
इन दोनों ही टीमों के बीच में चार बार ओवरऑल मुकाबला हुआ है, चारों बार जो है श्रीलंका ने जीता है। रेन के चांसेस नहीं है, मैच पूरा होता हुआ दिखेगा। ये बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, यहाँ पे देखते हुए चलो कौन राइट हैंडर, कौन लेफ्ट हैंडर, कौन ऑफ ब्रेक, कौन लेग ब्रेक, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, ठीक है। अब श्रीलंका की playing eleven with recent score, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है पाथुम निशांका, कुशाल मेंडिस, कुशल परेरा, चरित असलंका, एंजेलो मैथ्यूज, हसरंगा, चमीरा और तीक्षणा, ये इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। लास्ट मैच में इन्होंने क्या किया है वो देख सकते हो, जैसे मैथ्यूज छियालीस run plus zero wicket, Hasaranga zero run plus दो विकेट। इस तरीके से आपको इनका परफॉर्मेंस देखते हुए चलना है। अभी सिर्फ हम इनका रिसेंट स्कोर, परफॉर्मेंस, कौन क्या बैटिंग पोजीशन है वो देखेंगे। जब हम टीम सेलेक्ट करेंगे ना तो वहाँ पे हर एक प्लेयर का डिटेल्ड वाइज एनालिसिस करेंगे, कौन किस समय ज़्यादा अच्छा पिक रहेगा। तो आप ये मत समझना कम दिखाया जा रहा है, अभी और भी डिटेल में देखते हैं। Angelo Mathews, Thushara, Theekshana power play के गेंदबाज, डेथ में नोन तुषारा, चमीरा और हसरंगा है, ठीक है। इनकी टीम से ना सनाका और मैथ्यूज ये आपको बॉलिंग शेयर करते हुए दिखेंगे। बचे हुए ये चार ओवर्स आपको ठीक ठाक ओवर डाल, बचे हुए चार बॉलर्स ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। अनटिल एंड अनलेस कि इनमें से कोई महंगा साबित ना हो जाए तब तक इनका ओवर नहीं कटेगा। महंगे साबित हो रहे हैं जैसे तुषारा, तो इनका ओवर कट सकता है और वो मैथ्यूज और सनाका के खाते में ही जाएगा। इनके पास ना असलंका भी एक बॉलिंग ऑप्शन है, अगर ज़रूरत पड़ी सामने लेफ्ट हैंडर टिके हुए तो बॉलिंग डाल सकते हैं। अब ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है, डिटेल में स्टैट्स देखते हुए चलो। जैसे कि इस सीरीज से पहले कुशाल मेंडिस का ओवरऑल स्टैट्स देखो, पचपन मैच की पचपन इनिंग में बारह सौ सत्तर रन, चौबीस का एवरेज, एक सौ चौंतीस का स्ट्राइक रेट और बारह बार पचास किया। इस सीरीज से पहले ओडीआई में ये फॉर्म था, लिस्टे में ये फॉर्म था, उतना अच्छा नहीं था। और अभी जो टी ट्वेंटी मैच में खेला वो फॉर्म हमने यहाँ पे दिखाई दिया। तो ईजिली आप यहाँ पे हर एक प्लेयर का डिटेल में स्टैट्स पढ़ पाओगे। जैसे असलांका का रिसेंटली लिस्टे में फॉर्म काफ़ी अच्छा था, ठीक है। तो ये भी आपको यहाँ पे डिटेल में देखने मिल जाएगा इस सीरीज से पहले का फॉर्म। जो अच्छा स्टैट्स रखता है ना उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया है, तो आपको समझ में आ जाएगा एक ही नज़र में कि किस प्लेयर का स्टैट्स अच्छा और किसका नहीं है। और जैसा मैं बोलता हूँ अभी सिर्फ स्टैट्स पे फोकस करो, प्लेयर्स के रोल्स पे फोकस करो। आगे जब हम टीम सिलेक्शन करेंगे तो समझेंगे डिटेल में कि कौन से प्लेयर्स का सिलेक्शन कब ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और अभी तक अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो ना तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस की सारी अपडेट हम वहीं देते हैं और बिल्कुल फ्री में देते हैं। और इंपॉर्टेंट है तभी तो आप उस अपडेट के बेस पे अपनी टीम में चेंजेस करोगे। अब हम बात करेंगे जिम्बाब्वे की प्लेइंग इलेवन। तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो है Sean Williams, Sikandar Raza, Ryan Burl, Muzarabani और नगारवा। अब इनके अलावा जोंगवे और अरविंद भी थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन उनका एक दो सिचुएशन है, आगे एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पर सीन विलियम्स का क्या फॉर्म था, चौदह run plus zero wicket, Sikandar Raza बासठ रन जीरो तीन विकेट। इस तरीके से आपको देखते हुए चलना है लास्ट मैच में किसने क्या किया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नगारवा मुजरबानी इनके पावर प्ले के गेंदबाज, डेथ में नगारवा और मुजरबानी और जोंगवे। कभी कभार देखते हैं जोंगवे, रेगुलर डेथ बॉलर ये दोनों हैं। इनकी टीम से ना सीन विलियम्स और जोंगवे शेयर करते हुए देखेंगे, मसाकाजा, रजा, मुजरबानी और नगारवा ठीक ठाक ओवर डालेंगे, अनटिल एंड अनलेस के लोग महंगे साबित ना हो। अब हो सकता है अगर स्पिनिंग ट्रैक रहा तो जोंगवे ओवर और कटे इनके, और सीन विलियम्स के अलावा रियान बर्ल भी है इनके पास एक बॉलिंग ऑप्शन, तो ये भी डाल सकते हैं। इसके अलावा ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स है, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको येलो कलर से मेंशन कर दिया है, तो ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी आपको समझने में, इजीली समझ सकते हो। सेम वही फॉर्मेट है, किसका कितने का स्ट्राइक रेट, कितने पचास किए हैं, कितने इनिंग में कितने कितने मैच के कितने इनिंग में बॉलिंग है, कितने विकेट निकाले हैं, सब देखते हुए चलो इजीली आपको समझ आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे, समझेंगे कौन से प्लेयर का सिलेक्शन कब इंपॉर्टेंट है। ये हो गया हेड टू हेड स्टैट्स, जब दोनों टीमों का मैच एक दूसरे के अगेंस्ट होता है। ज़्यादा प्लेयर्स ने मैच नहीं खेला है, एंजेलो मैथ्यूज तीन मैच खेले, पच्चीस का एवरेज है। बाकी ये सब लोग जो लास्ट मैच खेले हैं ना वही रिकॉर्ड है, क्योंकि ज़्यादा मैच खेले नहीं है। अरविंद का दस का एवरेज है, ये थोड़ा एक्सपीरियंस है, इन्होंने मैचेस खेले हुए हैं। बाकी वही हेड टू हेड जो लास्ट मैच का था वही बन गया, क्योंकि ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है। अब सिकंदर रजा लास्ट मैच वाला जो तीन विकेट है वो इनका हेड टू हेड बन गया। वेन्यू स्टेट्स पे भी वही लास्ट मैच वाला जिम्बाब्वे का जो बन गया, ठीक है। बट श्रीलंका के प्लेयर्स जो कि इनका होम ग्राउंड है तो इन्होंने खेला हुआ है। परेरा चौदह इनिंग में चार सौ इकतीस का एवरेज है, सॉरी चार सौ इकतीस रन है, इकतीस का एवरेज है। धनंजय डिसिल्वा छब्बीस, असलंका छब्बीस का एवरेज है। ऐसे ही अगर हम वेन्यू स्टेट्स की बात करें, बॉलिंग से हसारंगा नौ इनिंग में सोलह सोलह विकेट, बाकी सबका डिसेंट। और ये ना डोमेस्टिक के रिकॉर्ड है, यानी ये लोग डोमेस्टिक क्रिकेट जो खेलें, जैसे तीक्षणा पंद्रह इनिंग में बीस। यहाँ पर सिकंदर रजा वही लास्ट मैच वाला है। प्लेयर बैटल में वैसे कुछ खास नहीं है, एक एक बार आउट हुए हैं सब। हाँ, बस समरा विक्रमा नगारवा के सामने थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, असलंका नगारवा और रजा के सामने, ठीक है। इसके अलावा कम कम है मधुन शंका के सामने एरविन को देखो, हसरंगा चमीरा इनके सामने स्ट्रगल किया है, दो बार आउट कर चुके हैं, उनसठ गेंदों में सिर्फ उनतीस रन बनाए चमीरा के गेंदों पे। मधुन शंका के सामने भी स्ट्रगल करते हैं बट ये खेल नहीं रहे, बाकी ये सब एक एक बार आउट हुए। अब इसके अलावा हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ।
कीपिंग सेक्शन से मैंने कुशल मेंडिस को लिया है। देखो कोई सा भी विकेट हो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि विकेट कीपिंग करते हैं प्लस ओपन करते हैं, अपॉर्चुनिटी वाइज भी देखोगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। भले ही इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं हो डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली भी, बट आप इनको लेके जाओ, कभी भी बड़ा स्कोर आ सकता है। समरा विक्रमा उतने टी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो उतने अच्छे खिलाड़ी नहीं है। हाँ, एक साइड से एंकर करते हुए अच्छे पारी खेल सकते हैं अगर स्लो विकेट रहा तो, लेकिन देखो रिलायबल नहीं रहेंगे। अगर स्ट्राइक रेट अच्छी स्ट्राइक रेट से रन बनाने की जो है ज़रूरत है तो हो सकता है ये कभी भी अपना विकेट फेंक दे। नगारवा के सामने ये स्ट्रगल भी करते हुए दिखे हैं, मैदान उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। बैटिंग सेक्शन से पी निशंका टेक्निक वाइज देखोगे तो काफ़ी बेटर बल्लेबाज हैं। हाँ, स्ट्राइक रेट का इशू रहता है बट एक साइड से एंकर करते हुए अच्छी बारी खेल सकते हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। रेयान बर्ल लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं मिला तो आप वो चीज़ को देखते हुए इनको मिस कर सकते हो, लेकिन देखो अगर यूज्ड सरफेस यूज़ हो रहा है ना या फिर थोड़ी सी भी स्पिनिंग ट्रैक है, थोड़ा सा भी स्पिन को अच्छा खासा मदद मिल रहा है, जो कि यहाँ पे मिलता भी है, तो इनको बॉलिंग मिल सकती है। और सामने अगर लेफ्ट हैंडर टिका हुआ है तो ठीक है, ये कुछ एक कंडीशन है जिसमें इनके बॉलिंग करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। प्लस एज हिटर देखोगे ना तो काफ़ी अच्छे क्लीन हिटर है, अच्छी खासी स्ट्राइक रेट से रन बना सकते हैं। डेट्स वाई मैंने इनको अपनी टीम में रखा हुआ है। असलांका को भी मैंने लिया है, अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो must have pick. Second inning में शायद मैं छोड़ दूँ चेजिंग में, आ, लेकिन ना ये कभी भी बॉलिंग डाल सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन बॉलिंग लास्ट मैच में डाली नहीं, तो ये एक दिक्कत है। लेकिन अभी के लिए मैंने लिया है क्योंकि डोमेस्टिक लेवल पे फॉर्म अच्छा था। एरविन एक एवरेज प्लेयर हैं, हालांकि एवरेज प्लेयर नहीं है, टैलेंटेड खिलाड़ी हैं और इस टीम के लिए बहुत ज़्यादा मैचेस खेले हुए हैं, एक्सपीरियंस अच्छा खासा है, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। दस का एवरेज रखते हैं। हसरंगा चमीरा के सामने अच्छा खासा स्ट्रगल करते हैं, इवन मधुन शंका भी खेल जाते हैं तो उनके सामने भी स्ट्रगल करते हैं। टी सनाका एक ऑलराउंडर के तौर पे इनको लेके जा सकते हो फर्स्ट इनिंग की बल्लेबाजी में, क्योंकि बल्लेबाजी आ सकती है, लेकिन ये स्पिन के उतने अच्छे खिलाड़ी नहीं है, तो मैं इजीली इनको छोड़ दूंगा। लेकिन बल्लेबाजी के साथ साथ ये गेंदबाजी अगर कर गए ना ज़्यादा और उसमें विकेट ले गए तो हो सकता है ये अच्छा पॉइंट दे जाए, और अगर दिन रहा तो बल्ले से भी अच्छा कर जाएंगे। लेकिन जनरली स्लो विकेट पे उतने अच्छे बल्लेबाज नहीं होते हैं। कुशल परेरा एक अच्छे हिटर हैं, लेकिन कंसिस्टेंटली रन्स नहीं बना पाते हैं, वो एक आ, इनके लिए दिक्कत हो जाता है। अदरवाइज टॉप ऑर्डर के बैटर है, अगर बल्लेबाजी के लिए ठीक ठाक विकेट है, यूज्ड विकेट यूज़ नहीं हो रहा है तो आप कंसीडर कर सकते हो, ठीक है। डोमेस्टिकली भी इनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं था, डेट्स वाई मैंने छोड़ने का रिस्क ले लिया। कामुन कमावे को ग्रैंड लीग में ही ट्राई करो, स्मॉल लीग के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं है। उसके अलावा Sikandar Raza must have pick, captaincy material, ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। One man army for Zimbabwe. Wanindu Hasaranga wicket taking spinner है और ऐसे विकेट पे तो इनको वीसी बनाओ, कप्तान बनाओ, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो जाते हैं, डेथ में भी आते हैं। सीन विलियम्स इनकी टीम के बेहतरीन दूसरे ऑलराउंडर रजा के बाद। और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं, सामने राइट हैंडर्स की भरमार है, कभी भी ठीक ठाक ओवर बॉलिंग कर सकते हैं। लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर बॉलिंग किया। टेक्निक वाइज भी देखोगे तो बल्लेबाज अच्छे हैं। उसके बाद धनंजय डिसिल्वा खेल नहीं रहे, मैंने मैथ्यूज़ को लिया है। देखो मैथ्यूज़ ना, इनके पास जो गेंदबाजी करते हैं उतनी पेस नहीं है, ये जनरली वेरिएशंस पे डिपेंड करते हैं। और जो ऐसी विकेट है ना, इस पे इनका स्लोअर वंस कटर्स काम कर सकता है, बस यही रीज़न है कि मैंने इनको लिया हुआ है। लेकिन एक चीज़ और है, अगर स्टार्टिंग में स्विंग अवेलेबल है तो इनको शायद बॉलिंग मिल जाए, क्योंकि ये थोड़ा सा ना स्विंग के लिए भी जाने जाते हैं, बट उतनी पेस नहीं है तो बॉलर से ये उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होते हैं जब तक कि पिच ज़्यादा मददगार ना हो। तो अभी पिच पे थोड़ा सा मैं देख रहा हूँ कि हाँ हो सकता है यदि स्लो हो तो मैं इनको ले जाऊँ, और बैटर्स देखोगे ना एज बैटर तो काफ़ी नीचे आते हैं, तो हो सकता है चेजिंग में उतने इंपॉर्टेंट ना हो, अगर फर्स्ट इनिंग में विकेट ना मिला तो हो सकता है ये वेस्ट चले जाए। अभी के लिए लिया है, लेकिन आफ्टर टॉस अगर विकेट पे उतना जो है स्लोअर्स, जो स्लोअर्स और कटर्स का अच्छा प्रयोग करते हैं, वैसे बॉलर्स के लिए कुछ खास नहीं रहा ना, तो मैं इनको छोड़ दूंगा, ठीक है। अभी के लिए इनको लिया हुआ है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं और बॉलिंग सेक्शन से, बॉलिंग से मधुन शंका खेल नहीं रहे, नगारवा मस्ट है पिक, चाहे कोई भी इनिंग हो, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं। तीक्षणा इंपॉर्टेंट रहेंगे ऐसे विकेट पे, हालांकि ये थोड़े इनकंसिस्टेंट रहते हैं विकेट निकालने के मामले में, लेकिन जब विकेट लेते हैं तो गुच्छे में लेते हैं और ऐसे विकेट पे इनके विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि यहाँ पे टर्न अच्छा खासा मिलता है, मिस्ट्री टाइप के गेंदबाज हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। चमीरा देखो स्विंग के लिए भी जाने जाते हैं, स्लोअर वंस भी है, कटर्स भी हैं, वेरिएशंस हैं इनके पास। फर्स्ट इनिंग में डेथ में आते हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, मैं इनको ज़रूर लेके जाऊंगा, तब डेथ में आएंगे। और सेकंड इनिंग में भी लेके जा सकते हो क्योंकि अगर विकेट थोड़ा सा भी स्लो नेचर का हुआ ना तो ये काम कर सकते हैं। और जिम्बाब्वे की टीम उतनी स्ट्रांग नहीं है कि एक तरफा जीत जाए, विकेट उनके गिरेंगे, जीत सकती है लेकिन विकेट गिरेंगे, ठीक है, तो आप लेके जा सकते हो। ये क्या आ गया, सॉरी यार। तो अभी के लिए मैंने चमीरा को छोड़ा है, आफ्टर टॉस ले सकता हूँ और अगर मुजरबानी की जगह पे ही लेके जाऊँगा अगर जिम्बाब्वे की टीम पहले गेंदबाजी ना कराए तो। हालांकि मुजरबानी विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग, बट चमीरा थोड़े ज़्यादा इफेक्टफुल हो सकते हैं उस समय, इसलिए मैं उनको लेके जाऊँगा। मसाकाजा इनके टीम के मुख्य स्पिनर स्पिनर रहेंगे, left arm orthodox, but problem ये है कि ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, इसलिए मैंने इनको छोड़ दिया है। और श्रीलंका के मैक्सिमम प्लेयर्स स्पिन को अच्छा खेल लेते हैं, बस ये एक रीज़न है कि मैं इनको ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मान रहा हूँ। जोंगवे अगर फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी आए ना तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो, कभी कभार ये डेथ में आते हैं और विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, बट कभी कभी टीम इनको बॉलिंग ही नहीं देती है, तो ये एक रिस्क रहता है इसलिए। और बट ये बल्ले से भी रन बना लेते हैं तो अच्छा खासा पॉइंट भी दे के जा सकते हैं, बट कभी कभी टीम इनका यूज़ ना करे तो वेस्ट चले जाते हैं, तो थोड़ा रिस्क इसलिए बढ़ जाता है। नीचे नुवन तुषारा है, विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, इंटरनेशनली उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन फर्स्ट इनिंग में डेथ में आएंगे तो वहाँ आप कवर कर सकते हो क्योंकि डेथ में ना ऐसे बॉलर्स गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं, तो फर्स्ट इनिंग में ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तो ये मस्ट पिक रहेंगे फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में।
अभी के लिए जो टीम हो रहा है वो कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी सिकंदर रजा, वाइस कप्तानी हसरंगा को किया है। देखो ये डिफ़ॉल्ट ऑप्शन है, इनको कर सकते हो। इनकी बल्लेबाजी का थोड़ा ज़्यादा भरोसा है इसलिए मैंने इनको कैप्टनसी किया है। आप इनको भी कर सकते हो, अगर ये फ्लॉप हुए तो इनको ज़्यादा विकेट मिलेगा फिर, क्योंकि फिर इनकी टीम धाराशाही हो जाएगी। इसके अलावा इस टीम में कब आपको यहाँ पे तुषारा को लेना है, कब चमीरा को लेना है, कब मैथ्यूज़ को ड्रॉप कर सकते हो, कब बर्ल को ड्रॉप कर सकते हो, सारी चीज़ें वीडियो में एक्सप्लेन की और इनको ड्रॉप करके किसको ले सकते हो वो भी बताया गया। तो बस आपको आफ्टर टॉस की अपडेट का पता होना चाहिए, जो हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल का, जाओ जुड़ जाओ, वहाँ पे आपको सारी आफ्टर टॉस की अपडेट दी जाएगी, कौन पहले बैटिंग कर रहा है, बॉलिंग कर रहा है और किसका क्या प्लेइंग इलेवन है, अकॉर्डिंगली फिर आपको ये अपडेट मिलेगी ना। और वीडियो में जो पॉइंट समझाया गया वो समझोगे, दोनों को मिलाओगे तो आप समझ पाओगे किस तरीके से आपको टीम में चेंजेस करना है और किस तरीके से कौन से प्लेयर को ट्राई करना है, तो आप इजीली खुद से अपनी टीम बना पाओगे। और ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में मत लगाना। ग्रैंड लीग के लिए कुछ हट के और कुछ अलग करना पड़ेगा। जैसे एक डेमो प्रीव्यू है, ये रैंक वन नहीं लेके आएगी, ये जस्ट आपको समझाने के लिए, क्योंकि देखो ग्रैंड लीग की टीम अगर मेरे पास होती तो मैं आपको नहीं देता, वो मैं खुद लगा था। जस्ट आपको समझाने के लिए कुछ अलग कैसे कर सकते हो। इसमें हैवी लक का यूज़ होता है, तो अगर आपका लक अच्छा रहेगा तो आपकी भी रैंक अच्छी आएगी। बस आपको रोटेशन करना है। ये जो प्लेयर्स है ट्रंप पिक्स ना, समरा विक्रमा, परेरा, एरविन, मसाकाजा, थुसारा और जोंगवे, जिसकी टीम पहले गेंदबाजी करे, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन रोटेट करो। ये जो ऑप्शन है ये तो डिफॉल्ट है। ग्रैंड लीग में कौन अच्छे हो सकते हैं? कुशाल मेंडिस, सीन विलियम्स, अंजेलो मैथ्यूज। इन लोगों पे कैप्टन वाइस कैप्टनसी रोटेट करो, आप ग्रैंड लीग की अच्छी टीम बना पाओगे। आपका रैंक जब भी अच्छा आएगा जब लक अच्छा रहेगा, ये ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें लक बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा हम आपको टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।